नमस्ते योगीज, कैसे हैं आप सभी? आज हम योग करेंगे थाई फैट के लिए आज का वीडियो महिलाओं और पुरुषों दोनों के लिए है हालांकि पुरुषों की जो थाई स्पैट होती है वो महिलाओं से कम होती है उसका कारण होर्मोन्स होता है दिक्कत तब शुरू होती है जब आपका थाई फैट जरूरत से जादा हो जाता है जरूरत से जादा हो जाता है इससे मेरा क्या मतलब है? इससे मेरा मतलब यह है कि जब आप खड़े होते हैं तो आपके थाईस के बीच में जो गैप होना चाहिए वो नहीं होता आपस में थाइस टकराते हैं और आपको चलने में भी दिक्कत होती है उठने बैठने में दिक्कत होती है जिससे आगे चल करके आपका पॉश्चर खराब होने लगता है लोवर बैक इशूज होना शुरू हो जाते हैं और जो हमारी रीड की हड़ी होती है उसक थाइज में extra weight accumulate हो रहा है, उसके सबसे बड़ा जो कारण है वो है water retention, जब आपके शरीर में sodium इखटा होने लगता है, शुगर जादा होता है, तो आपको ये दिकत शुरू होती है, water retention में आपका शरीर पानी इखटा करने लगता है, जिससे शरीर जादा फूला हुआ लगता ह दूसरा कारण होता है आपकी sleep pattern, जो लोग कम सोते है या फिर जिनकी नींद खराब होती है, बारबार टूटती है, उन लोगों को भी दिकत होती है क्योंकि उनके hormones imbalance हो जाते है, महिलाओं में जब estrogen आपका बढ़ता है, तब भी thighs fat बहुत जादा बढ़ने लगता है, इसके जो water retention है, वो main कारण है thigh fat के लिए, आज के जो हम आसन करेंगे, वो specifically इस तरीके से बनाए गए है कि जब आप इनको करेंगे, तो आपके thighs पर ही उसका असर होगा, पांच आसन हम करेंगे, लेकिन हमें कितने repetition में करना है, कितनी बार करना है, वो हम साथ में जानेंगे, तो च चलिए साथ में योग शुरू करते हैं, चलिए पहले आसन से शुरू करते हैं, जिसका नाम है उतकत आसन, चैर पोस, जिसके लिए आपको पहले सीधे खड़ा होना होगा, सामने देखेंगे, अब आपको क्या चीज़े नोटिस करनी है, जिससे आपका पॉस्चर ठीक रहे करते हैं, जिसका असर जादा महसूस हो और हमारे थाइस पेस का आपको दर्द महसूस होना चाहिए, उसके लिए पहले सही पॉस्चर में खड़ा होना जरूरी है, तो देखें, आपकी जो एड़ी है और आपका बड़ा अंगुठा है, ये एक लाइन में रहेगा, ताकि आ ये बार क्या होता है, बहुत सारा वेट पंजियों पर दे देते हैं, और हमारी जो नीज होती है, उस पर जादा स्ट्रेस पड़ता है, तो हमें क्या करना है, अपने वेट को चारो तरफ दिस्ट्रिब्यूट करना है, ताकि हम बीच में अच्छे से बैलन्स करके खड़े ह हो जाएंगे, पेरो का गैप कंधे के बराबर रहेगा, अंगूठे एकदम सामने, अब उतकत आसन कैसे करते हैं, इसके लिए आप सबसे पहले सांस भरेंगे, दोनों हातों को ऊपर लेके जाएंगे, इस तरीके से, मेरी जो आम्स हैं वो बिलकुल कानों के सामने आने चाह पीछे लेके जाएं, शोल्डर खूलें और बिलकुल कानों के बराबर में, अब क्या करेंगे, एक सांस भरेंगे, छोडते हुए हलके हलके हमें ऐसे बैठना है, जैसे पीछे कोई स्टूल या चैर है, और ऐसा करते वक्त आप अपने वेट का ध्यान रखें कि पूरे पैर पर आपके पंजे पर वेट अच्छे से डिस्ट्रिब्यूट हो, और धीरे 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 आपको नीचे जाना है, अब देखे जब मैं नीचे जा रही हूँ, तो आपका घुटना इस अंगुटे से बाहर नहीं जा सकता, ये रूल है, आपको अपना घुटना पीछे रखना है, और अपने थाइस का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, नीचे दीरे दीरे बैठेंगे, हाथ पूरा उपर खुला रहेगा, और आपको सामने देखना है, अगर आप गलत करेंगे, तो आपका असर यहां आएगा, अगर आप ठीट करेंगे, तो आपको यहां पर जलन महसू होगा, वही हमें करना है, तो सामने हाथ लेके गए, और यहां पर आए, सांस भरी, सीधे हुए, फिर सांस छोड़ी, और फिर कुरसी पर बैठ गए, कितना नीचे बैठना है, यह डिपेंड करता है कि आपकी फ्लेक्सिबिलिटी कितनी, अगर आप इतने पर ही है, तो ठीक है, जितना आप नीचे जाएंगे, उतना आपको इसका स्ट्रेच महसूस होगा, गल्ती क्या होती है, यहां पे लोग इस तरीके से हो जाते हैं, क्योंकि फिर बजन जो है आपका उपर वाले हिस्से पर आया, तो हमें क्या करना है, यह उपर रखना है, और जो सास भरिये, अब मेरे साथ कीजिए, एक्जेल, वान, इन्हेल अप, एक्जेल डाउन, टू, इन्हेल अप, एक्जेल डाउन, थ्री, इन्हेल अप, एक्जेल डाउन, फोर, इन्हेल अप, एक्जेल थ्री, नीचे आते जाएं, फाइव, फिर इन्हेल, उपर, और exhale नीचे, hold, एक, दो, तीन, चार, पाँच, inhale, अब, exhale, डाउन अगर आपका थाइस के अलावा कहीं और असर आ रहा है, तो कुछ गलती हो रहे है वेट distribution ध्यान में रखना है, आपकी ब्रीड की हड़ी सीधी है, वो ध्यान में रखना है और आप जब बैठते हैं कुर्सी पर, तो आपकी एड़ी और पंजे पर वेट एकदम बराबर हो करके आना है और जैसा मैंने बताया, आपका जुकुटना है, वो पंजे से बाहर नहीं जा सकता ठीके, तो अब बढ़ते हैं दूसरे आसन की तरफ, जिसको कहते हैं वीर भतरासन एक, warrior pose 1 तो इसको कैसे करना है, सामने आ गए, पैर खोला, यह मैं कई बार करा चुकिए, मेरा फेवरेट पोज है, बहुत ही पॉफेक्ट आसन है, यह हमारे थाइस के लिए, यह देखे, तो पहले पैर को खोल लिया हमने, राइट लेक को 90 डिग्री किया, और जो दूसरा वाला पै प्या स्क्रीम के सामने हैं, फिर आप क्या करेंगे, रिकर अलके रिकरीए, टिल्ट होते जाएंगे, तब तक टेल्ट होंगे जब तक आपकी ना भी, आपका घुटना और आपका पंजा, एक लाइन में हो जाता है, ठीके, इस तरीके से, चेस्ट बाहर रहेगा, अब हभन क्या करना है सांस भरेंगे फिर एक्जेल करिए एक्जेल करिए और एक्जेल करते वक्त नीचे जाएंगे और खुलना है और खुलना है लेक को तब तक जब तक आप यहां पर 90 डिगरी आ जाए ठीक है तो गुटना और एंकल एक लाइन में रहेगी सामने रहेंगे होल एक द दो, तीन, चार, पांच, एक लंबा सांस भरें, फिर एक्जेल करें, टी बनाएं, और दीर दीरे नीचे, सामने देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, इन्हेल, एक्जेल, हाथ नीचे, सर उपर घुमाके, हलके से वापस आजाएं, यही सेम चीज हम लेट साइड की तरफ क करेंगे, तो लेट वाले लेक को 90 डिग्री लेके गए, यह वाला 45, पैरों को अच्छे से खोलेंगे, नाभी को पूरा घुमा दें, बिलकुल सामने की तरफ, यहाँ पर कमफिटेबल हो जाएं, सांस भरें, और एक्जेल करें, यह देखें, 90 डिग्री लेके आना है, पैर की बनाएं, नीचे जाएं, होल्ड, एक, दो, तीन, चार, पांच, सांस भरें, और एक्जेल नीचे, हाथों की मदद से वापस उपर, वापस आ जाएंगे, इस आसन को आप क्या कर सकते हैं इसमें, थोड़ी और इंटेंसिटी लाने के लिए, पांच सेकिंड की जगे, 10 से पंदरा सेकिंड रुख सकते हैं और दो बार रिपीट कर सकते हैं, ठीक है, अब बढ़ते हैं तीसरे आसन की तरफ, बहुत अच्छा आसन है, ट्री पोज, थाइस के लिए पॉफेक्ट है, जिसके लिए आपको सबसे पहले, इस तरीके से बिल्कुल जैसे सीधे हम खड़े होंगे, ठीक है, इस तरीके से, तो आपको पता चल जाएगा, देखिए जब आप हाथ इस तरीके से अपना रखते हैं, हिप से बाहर आपके पैर नहीं जाएंगे, ठीक है, क्योंकि आपकी कंदे के अंदर आपकी ये सिमेट्री बैठे की, तो आपका जो हाथ है, उस पंज को उपर लेके जाना है, जिसके लिए हम सारा वेट अपने राइट साइड पर लेकर के चले जाएंगे, लेफ वाले को थोड़ा सा आराम देगे, इसके बाद ये देखिए, ये पोजिशन होती है, पहले यहाँ पर आजाएं, सांस एक लंबा भरें, खुद को रिलाक्स करे और इसके बाद इस लेफ वाले लेक को हलके से उपर लेकर आना है, कैसे लेकर आना है, इस तरीके से, और इसको अच्छे से थाईज में फसाएं, यहाँ पर फसाने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा बैलेंस करना है, या तो हाथ आप यहाँ रख लें, या फिर उपर ठीक है? यहाँ पर रुकेंगे कम से कम 10 सेकंड 2 3 4 5 6 7 8 9 10 सांस बरे और एक्जेल करते हुए पहले नमशकार मुद्रा में आ जाएं इस हाथ की मदद से इसको रिलाक्स करें और वापस सेम चीज दूसरी तरफ कर लेते हैं अब इसमें और इंटेंसिटी के लिए क्या है? मैंने 10 सेकंड के लिए रुकी हूँ अगर आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहते हैं जादा तो आप इसको 30 सेकंड के लिए होल्ड करना सीखें इससे बैलेंस आपका बढ़ेगा और जब मैंने यहाँ पर वेट पूरा लिया है तो जब थोड़ी देर तक आप होल्ड करते हो तो जो थाई होती है थाई मसल उसको बहुत सारे स्ट्रेंथ की जरूरत पड़ती है टू कीप दा बैलेंस और आपका जो शरीर है उसकी पूरे वजन को करने के लिए जिससे आपके क्वाड़ी सेप, पीछे हैंस्ट्रेंग इन सब पे जोर आता और आपकी मसल स्टोन होती है चीक है चलिए लेफ्ट तरफ शुरू करते है पहले इस पुजिशन में आएंगे, लंबा सांस बरेंगे, रिलाक्स करेंगे और आपका पैर उठेगा उपर चीक है तो इसमें देखे एक और चीज है जब मैंने पैर यहाँ पे रखा तो फिसल गया, तो आपको पैर अच्छे से ये देखे थाई के इनर साइड पे अच्छे से फसाना है और आप देखेगा आपका बैलेंस बहुत इंप्रूव होगा यहाँ पर आने के बाद आप अपने हाथ को या तो यहाँ रख सकते हैं या उपर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस सांस भरें और फिर एक्जेल करें इस हाथ के मदद से पैर को वापस लेके आएं तो यह हुआ हमारा ट्री पोज अब बढ़ते हैं तीसरे आसन की तरफ जिसका नाम है उतकत कोनासन बहुत ही अच्छा आसन है अंगरी जी में इसको गौड़ेस पोज कहा जाता है काफी पावफुल पोज है यह जिसके लिए आपको अपने पैरो को पहले खोलना होगा इसके लिए भी आपको अपने थाईस की बहुत अच्छी स्टेंज चेहें और अगर नहीं भी है तो इस पोज को अगर आप रेगुलर्ली करते हैं तो आ इतना खोलना है कि आपकी जो एड़ी है उसके बिलकुल सामने आजाएं शुरू में जब आपके इनर थाईस वीक होते हैं या कम फ्लेक्सिबल होते हैं तो आप देखेगा कि इतना पैर करने के बाद इतने से जादा आप नहीं कर पा रहे हैं क्यों कि आपकी फ्लेक्सिबि पन को बढ़ाते हैं और लचीला पन आपके शरीर को बहुत जादा मोबील बना देता है जिससे आपको कोई भी मूब्मेंट करना असान होता है ओल्ड एज में स्पेशली हमारे बूब्मेंट अगर रिस्ट्रिक्टेड होते हैं तो हमारी इंजरी के चांस बहुत बढ़ते है जरा सा चले नहीं या फिर जरा सा जुके नहीं चोटा जाती है अगर आप योग अपनी यंग एज में प्रैक्टिस करते रहते हैं तो ओल्ड एज में आपको बहुत अराम लगता है और बहुत जादा आपको फायदा मिलता है चलिए तो इस तरीके से आपको बेसिकली ख जाज भरते हुए फिर हमें नीचे बैट के एक बार प्रैक्टिस करना है और देखना है कि हम कितना नीचे जा सकते हैं तो दोनों हातों को यहां रख लें थोड़ा बैलेंस मनाए चाती एकदम सामने की तरफ रहनी चाहिए और धीरे-धीरे एक्जेल करते जाएं ठीके आपको पूरा अच्छे से नीचे जाना पड़ेगा ठीक है यह देखे यह है गौड़ेस पोज इसमें आप या तो हात इस तरीके से रख सकते हैं या उपर तोनों तरीके से अब हम करेंगे कैसे इसको पांच बार हम डिपिंग करेंगे और फिर वापस आएंगे और फिर उ हあの मदने ऐसा अर प्रैक्टिस किज 도ॉब है थि चलियistic इन्हेल और एक्जयल वर ईन्हेल ओर एक्जयल थीसी बार इन्हेल और एक्जयल चाथी बार इन्हेल और एक्जयलास्ट पांच inhale exhale हाथ नीचे ले आए थोड़ा था break ले ले थोड़ा अपने posture को ठीक करें इस बार हम 5 सेकंड के लिए hold करेंगे चीक है चलिए inhale exhale hold 1 2 3 4 5 सांस भरते हुए हलके हलके उपर आए पैरों को वापस तो यह हुआ हमारा Goddess Pose अब करते हैं आकरी आसन जिसका नाम है अंजनी आसन इसके लिए आपको क्या करना है आप सबसे पहले सांस भरके नीचे आएंगे यह देखे हातों को इस तरह के से रख ले और फिर अपना राइट लेग जो है उसको पीछे ले जाए यह अश्व संचार आसन है गुटने को हलके से नीचे रखे पैरों को रेस्ट कराएं और फिर क्या करेंगे जो आपका गुटना है और एडी है इसको देखें एक लाइन में है या नहीं फिर सांस भरते हुए इस तरीके से आपको उपर जाना है यहाँ पे होल करें एक दो तीन चार पांच सांस भरे और एक्जेल करते हुए हाथों को यहाँ पे रख दें अब इसके साथ एक और स्ट्रेच करेंगे जिसमें आपका जो राइट है उसको यहाँ पे रखेंगे सबसे पहले चीके सांस भरे और इस तरीके से हाथ को उपर ले जाए एक दो तीन चार पांच सांस भरे एक्जेल हाथ नीचे आ जाएगा और फिर गुटने को उठाके उपर अब दूसरा पैर लेके जाए इनहेल अब एक दो तीन चार पांच सांस भरे एक्जेल हाथ नीचे दूसरा वेरियेशन कर लेते हैं हाथ को यहाँ पे रखा इनहेल आप होल्ड एक दो तीन चार पांच सांस भरे छोड़ते हुए नीचे हाथ साहरा लेके वापस इनहेल यह जो मैंने पांच आसन का आपको रूटीन कराया है इसमें आप रेपेटिशन बढ़ा सकते हैं या फिर अपना काउंट बढ़ा सकते हैं लेकिन अगर समय नहीं है तो जैसा मैंने कराया है एस इस उसको फॉलो करें और कम से कम इसको आपको हफते में चार दिन करना है नमस्ते